दोस्तों सब्सक्राइब करें क्रिकेट नाइन यूटिब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताएंगे हमारी वीडियोज मिलें आपको सबसे पहले दोस्तों पाकिस्तान और वेस्टेंटिस के 20 टीटी मैचों की स्रीज के लिजा रही है जिसका दूसरा टीटीटी मुकाबला 14 दिसंबर को कराची के नेशनल इस्टेडियां पर खेला जाएंगा आपको बता दू ये मुकाबला बेहत ही रोमाचक होने की संभावना है क्योंकि वेस्टेंटिस के टीम दूसरे मुकाबले को जीत कर स्रीज में बराबरी करने के रादे से मेदान पर उतरेंगी जबके पाकिस्तान की टीम इस मुकाबले को अपने नाम करके स्रीज जीतना चाहेंगी मुकाबले के टाइम की बात करें तो ये मैज बारतिय समय नुसार शाम 6 बच कर 30 मिनट से खेला जाएंगा जिसका लाइव टेली कास्ट आप सोनी 6 पर देख पाएंगे जबकि लाइव स्ट्रिमिंग का अनन आप सोनी लिव एप पर उठा सकते है आपको जादो पाकिस्तान और वेस्टेंडिस के बीच खेला गया मकाबला पाकिस्तान ने 63 रन से जीत लिया मैच में महमद रिजवान और हैदर अली ने शियांदार बल्ले बाजी की जबकि गैन बाजी में भी पाकिस्तान की तरब से वसीम जूनियर और शादाव खान ने वेस्टेंडिस के बल्ले बाजों को सस्ते में आउट कर पाकिस्तान को बड़ी जीत दिलाई दूसरे मुकाबले में इस जीत के बाद भी पाकिस्तान अपनी प्लेइंग लेवन में बडलाव करने के इरादे से मैदान पर उतरेंगा जिया दोस्तों अपनिंग में बाबर आजम और महमद रिजवान बल्ले बाजी करेंगे तो नमबर तीन पर फकर जमान नमबर चार पर खेलते दिखेंगे हुदर अली और नमबर पाँच पर एक बार फिर से आसी फली खेलते दिखेंगे मतलब नमबर पाश तक तक तो कोई बदलाव नहीं होंगा लेकिन नमबर छे पर इफ्तिकार एहमद की जगा खुशदिल शाह खेलेंगे नमबर साथ पर मुहमद नवाज नमबर आट पर शादाब खान नमबर नौ पर मुहमद वसीम जूनियर और दस ग्यारा पर हारी स्राओफ और शाही नाफरिदी के जगा शेहनवाज धानी और उस्मान कादिर खेलेंगे मतलब पिलेंग लेवन में कुल तीन बड़े बदलाव होंगे फिलहाल इस वीडियो में इतना ही